चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है बच्चों का लिंग मुख्य रूप से किस पर निर्भर करता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, पिता पर। बच्चों का लिंग मुख्य रूप से पिता पर निर्भर करता है। बच्चों के लिंग के निर्धारण पिता के क्रोमोसोम पर निर्धारित करता है। पुरुषों में एक्स तथा वाई क्रोमोसोम पाए जाते हैं, महिलाओं में दो एक्स क्रोमोसोम पाए जाते हैं। यदि एक्स एक्स क्रोमोसोम मिलते हैं तो बालिका तथा एक्स वाई क्रोमोसोम मिलते हैं तो बालक का जन्म होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक एक सौ बाईस, सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया? पूछा गया आपसे सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर दो, ल्यूवेन हॉक ने। सर्वप्रथम जीवाणु का पता ल्यूवेन हॉक ने लगाया था। जीवाणु में कोशिका भित्ति पाई जाती है। ल्यूवेन हॉक को जीवाणु विज्ञान का जनक भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, नदियों, तालाबों आदि में पाए जाने वाले जलीय हरे पौधों को क्या कहा जाता है? पूछा गया आपसे नदियों, तालाबों आदि में पाए जाने वाले जलीय हरे पौधों को क्या कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, शैवाल। नदियों, तालाबों आदि में पाए जाने वाले जलीय हरे पौधों को शैवाल कहा जाता है। शैवालों के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, पनीर बनाने में किस किण्वन का प्रयोग किया जाता है? पूछा गया आपसे पनीर बनाने में किस किण्वन का प्रयोग किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, रेनिन। पनीर बनाने में रेनिन किण्वन का प्रयोग किया जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, जब एक ठोस वस्तु को पानी में डुबोया जाता है तो उसके भार में ह्रास होता है, यह ह्रास कितना होता है? पूछा गया आपसे जब एक ठोस वस्तु को पानी में डुबोया जाता है तो उसके भार में ह्रास होता है, यह ह्रास कितना होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, विस्थापित पानी के भार के बराबर। जब एक ठोस वस्तु को पानी में डुबोया जाता है तो उसके भार में ह्रास विस्थापित पानी के भार के बराबर होता है। आर्किमिडीज के सिद्धांत के अनुसार यदि कोई वस्तु पानी में डाली जाती है तो वस्तु के द्वारा हटाए गए पानी का भार वस्तु के भार के बराबर होता है, जिस कारण हटाए गए पानी की शक्ति से वस्तु पानी की ऊपरी सतह पर तैरने लगती है। उदाहरण पानी के जहाज, पनडुब्बियां, नाव इत्यादि। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, जब कोई नाव नदी से समुद्र में प्रवेश करती है तो चार ऑप्शन दिए गए आपको और आपसे पूछा गया है जब कोई नाव नदी से समुद्र में प्रवेश करती है तब क्या होता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर एक, थोड़ी ऊपर की ओर उठ जाती है। जब कोई नाव नदी से समुद्र में प्रवेश करती है तो थोड़ी ऊपर की ओर उठ जाती है, क्योंकि समुद्र में विभिन्न लवण घुले होते हैं, जिससे समुद्र के जल का घनत्व नदी के जल के घनत्व से अधिक होता है, जिसके कारण उत्प्लावन बल का मान अधिक होगा और यह बल नाव को ऊपर उठा देगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, डायनामो परिवर्तित करता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है डायनामो ऊर्जा को किस रूप से किस दूसरे रूप में परिवर्तित करता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। उदाहरण विद्युत जनरेटर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, जब गर्म पानी को मोटे कांच के गिलास के ऊपर छिड़का जाता है तो वह टूट जाता है, इसका क्या कारण है? पूछा गया आपसे चार ऑप्शन देकर, जब गर्म पानी को एक मोटे कांच के गिलास के ऊपर छिड़का जाता है तो वह टूट जाता है, इसका क्या कारण है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, अचानक ही गिलास विस्तारित हो जाता है। जब गर्म पानी को किसी कांच के गिलास के ऊपर छिड़का जाता है तो कांच में अचानक विस्तार होता है, जिस कारण गिलास टूट जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, मिट्टी के घड़े में निम्न में से किस क्रिया के कारण जल ठंडा रहता है? पूछा गया आपसे, मिट्टी के घड़े अर्थात मटके में निम्न में से किस क्रिया के कारण जल ठंडा रहता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, बाष्पीकरण। बाष्पीकरण के कारण मिट्टी के घड़े का जल ठंडा रहता है। अगला प्रश्न है हमारा, यदि किसी स्थान के तापमान में अचानक वृद्धि होती है तो उसके आपेक्षिक आर्द्रता पर क्या प्रभाव पड़ता है? पूछा गया है आपसे, यदि किसी स्थान के तापमान में अचानक वृद्धि होती है तो उसके आपेक्षिक आर्द्रता पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, घटती है। यदि किसी स्थान के तापमान में अचानक वृद्धि होती है तो उसकी आपेक्षिक आर्द्रता घटती है। वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प को वायुमंडल की आर्द्रता कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, प्रेशर कुकर में भोजन तेजी से पकता है क्योंकि वायुदाब में वृद्धि। चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और इसमें से आपको आपका राइट आंसर चुनना है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर चार, क्वथनांक को बढ़ा देती है। प्रेशर कुकर में भोजन तेजी से पकता है क्योंकि वायुदाब में वृद्धि क्वथनांक को बढ़ा देती है। प्रेशर कुकर में दाब बढ़ जाने से पानी का क्वथनांक बढ़ जाता है, जिससे भोजन आसानी से पक जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, नेत्रदान में आंख के किस भाग का दान किया जाता है? पूछा गया आपसे, नेत्रदान में आंख के किस भाग का दान किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, कार्निया का। नेत्रदान में आंख के कार्निया भाग का दान किया जाता है। कार्निया आंखों में प्रवेश करने वाली प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, न्यूरॉन किसकी इकाई है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है न्यूरॉन किसकी इकाई है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, तंत्रिका ऊतक की। न्यूरॉन तंत्रिका ऊतक की इकाई है। तंत्रिका मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, विटामिन के की कमी के कारण हो सकता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया इनमें से कौन सा रोग विटामिन के की कमी के कारण हो सकता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, शल्य क्रिया उपरांत रक्त स्राव विटामिन के के कारण से हो सकता है। विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, लाल कांच को अधिक ताप पर गर्म करने पर वह कैसे दिखाई देगा? पूछा गया आपसे, लाल कांच को अधिक ताप पर गर्म करने पर वह कैसा दिखाई देगा? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, हरा। लाल कांच को अधिक ताप पर गर्म करने पर वह हरा दिखाई देगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, डायप्टर किसकी इकाई है? पूछा गया आपसे, डायप्टर किसकी इकाई है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, लेंस की क्षमता की। डायप्टर लेंस की क्षमता की इकाई है, इसे डी के द्वारा दर्शाया जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, डॉक्टरों के थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया? पूछा गया आपसे, डॉक्टरों के थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, फारेनहाइट ने। डॉक्टरों के थर्मामीटर का आविष्कार फारेनहाइट ने किया था। थर्मामीटर में पारे का उपयोग किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, तारों के मध्य दूरी मापने की इकाई क्या है? पूछा गया आपसे, तारों के मध्य दूरी मापने की इकाई क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, प्रकाश वर्ष। तारों के मध्य दूरी मापने की इकाई होती है प्रकाश वर्ष। यह एक दूरी मापने की इकाई है। दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई पारसेक होती है। तो यह भी आपको याद रखना है, यह भी आपसे पूछा जा सकता है। एक पारसेक बराबर से 3.26 प्रकाश वर्ष होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, प्रकाश वर्ष क्या है? पूछा गया आपसे चार ऑप्शन देकर, प्रकाश वर्ष क्या होता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर दो, एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी। एक प्रकाश वर्ष वह दूरी है जो प्रकाश निर्वात में एक वर्ष में पूरी करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, एक प्रकाश वर्ष कितनी दूरी होती है? पूछा गया आपसे, एक प्रकाश वर्ष कितनी दूरी के बराबर होता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर दो, nine point four six into ten की पावर ट्वेल्व किलोमीटर। एक प्रकाश वर्ष बराबर nine point four six into ten की पावर ट्वेल्व किलोमीटर होता है, या फिर nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन मीटर होता है। तो आपको दोनों ही कंडीशन में याद रखना है, मीटर में भी आपसे पूछा जा सकता है और किलोमीटर में भी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, किसी तत्व के रासायनिक गुण निम्न में से कौन तय करता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है किसी तत्व के रासायनिक गुण निम्न में से कौन तय करता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर एक, इलेक्ट्रॉनों की संख्या। किसी तत्व के रासायनिक गुण इलेक्ट्रॉनों की संख्या के द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। इलेक्ट्रॉनों पर ऋणावेश होता है या नाभिक की ओर, नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार मार्ग पर चक्कर लगाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, तत्वों की प्रकृति को ज्ञात किया जा सकता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से किसके द्वारा तत्वों की प्रकृति को ज्ञात किया जा सकता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, इलेक्ट्रॉनिक विन्यासीकरण के द्वारा तत्वों की प्रकृति को ज्ञात किया जा सकता है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, ल्यूमेन किसका मात्रक है? पूछा गया आपसे ल्यूमेन किसका मात्रक है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, ज्योति फ्लक्स का। ल्यूमेन ज्योति फ्लक्स का मात्रक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। और यदि आप लोगों को MP police कांस्टेबल एग्जाम 2016 2017, MP police sub inspector exam 2016 2017 ऐसे पेपरों के वीडियोस देखना है या इन सभी एग्जाम के लिए मॉडल सेट paper देखना है तो आप उन्हें मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं। और आप इन सभी वीडियोस की पीडीएफ फाइल फ्री में मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, गतिमान वस्तु में होती है। चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है गतिमान वस्तु में कौन सी ऊर्जा होती है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, गतिज ऊर्जा। किसी वस्तु की वह ऊर्जा जो उसकी गति के कारण होती है गतिज ऊर्जा कहलाती है। अर्थात गतिमान वस्तु में गतिज ऊर्जा होती है। उदाहरण के लिए बंदूक से निकली हुई गोली तथा चलती हुई रेलगाड़ी में गतिज ऊर्जा होती है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, प्रकाश की चाल को सर्वप्रथम किसने मापा था? पूछा गया आपसे प्रकाश की चाल को सर्वप्रथम किसने मापा था, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, रोमर ने। प्रकाश की चाल को सर्वप्रथम रोमर ने मापा था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, घड़ी में चाबी देने पर कौन सी ऊर्जा संग्रहित होती है? पूछा गया आपसे घड़ी में चाबी देने पर कौन सी ऊर्जा संग्रहित होती है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, स्थितिज ऊर्जा। घड़ी में चाबी देने पर स्थितिज ऊर्जा संग्रहित होती है। किसी वस्तु की वह ऊर्जा जो उसकी स्थिति के कारण होती है स्थितिज ऊर्जा कहलाती है। उदाहरण के लिए जलाशय बांध का पानी, जहां विद्युत ऊर्जा का उत्पादन जल की स्थितिज ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है? पूछा गया आपसे किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही हो। किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार तब अधिक मालूम पड़ता है जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही हो। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही हो। तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपसे पूछा गया है किस कंडीशन में लिफ्ट में व्यक्ति का भार और उसके वास्तविक भार से कम होता है, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर दो, त्वरण के साथ नीचे जा रही हो। लिफ्ट में किसी व्यक्ति का भार उसके वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट त्वरण के साथ नीचे जा रही हो। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, सभी गैसें शून्य आयतन घेरती है जब तापक्रम होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है किस ताप पर सभी गैसें शून्य आयतन घेरती हैं, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, माइनस दो सौ तिहत्तर सेंटीग्रेड पर। माइनस दो सौ तिहत्तर सेंटीग्रेड तापमान पर सभी गैसें शून्य आयतन घेरती हैं, इसे परम शून्य ताप कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, परम ताप का मान कितना होता है? पूछा गया आपसे परम ताप का मान कितना होता है, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर दो, माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड परम शून्य तापमान इसे कहा जाता है। तो इसे आप याद रखें, यह भी पूछा जाता है।
स्विच ऑन होने पर बल्ब कैसे जल जाता है? तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसका राइट आंसर आपसे पूछा गया है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, धारा की वजह से तंतु गर्म हो जाते हैं और जलने लगते हैं। स्विच ऑन होने पर बल्ब में धारा प्रवाहित होती है, जिसकी वजह से तंतु गर्म हो जाते हैं और जलने लगते हैं। सामान्य बल्ब का तंतु टंगस्टन धातु का बना होता है और इसका गलनांक उच्च होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, काली खांसी को खालिस्तान भी कहा जाता है। पूछा गया आपसे, काली खांसी को खालिस्तान भी कहा जाता है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, पर्ट्यूसिस। काली खांसी को पर्ट्यूसिस भी कहा जाता है, आपको ये याद रखना है, इसके बारे में आपसे पूछा जा सकता है। काली खांसी या कुकुर खांसी जीवाणु संक्रमण से होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, एंटीबायोटिक क्या है? यहाँ पर ऑप्शन दिए गए आपको और आपसे पूछा गया है एंटीबायोटिक क्या है, तो ये जो चार ऑप्शन है इसमें से आपको आपका राइट आंसर चुनना है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर तीन, फफूंदी और फफूंदी जैसे जीवों से तैयार की गई दवाएं एंटीबायोटिक कहलाती हैं। दुनिया की पहली एंटीबायोटिक मेडिसिन पेनिसिलिन की खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। तो यह भी आपको याद रखना है, यह भी आपसे पूछा जा सकता है पेनिसिलिन की खोज के बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, बिना बुझे चूने का रासायनिक नाम क्या है? पूछा गया आपसे बिना बुझे चूने का रासायनिक नाम क्या है, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर चार, कैल्शियम ऑक्साइड। बिना बुझे चूने का रासायनिक नाम कैल्शियम ऑक्साइड होता है और इसका रासायनिक सूत्र सी ए ओ होता है तथा बुझे हुए चूने का रासायनिक सूत्र C A O H whole twice two होता है। इसे भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत का दूसरा नाम क्या है? पूछा गया आपसे ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत का दूसरा नाम क्या है, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर दो, ऊर्जा के गैर नवीकरणीय स्रोत। ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत का दूसरा नाम होता है ऊर्जा के गैर नवीकरणीय स्रोत। पृथ्वी, खनिज और धातु, अयस्क, जीवाश्म ईंधन, कोयला, प्राकृतिक पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ये सभी गैर नवीकरणीय संसाधन हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा ध्वनि की लाउडनेस या सॉफ्टनेस को निर्धारित करता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से कौन सा ध्वनि की लाउडनेस या सॉफ्टनेस को निर्धारित करता है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, आयाम। आयाम ध्वनि की लाउडनेस या सॉफ्टनेस को निर्धारित करता है। किसी तरंग के संचरण में माध्यम के कणों का संतुलन की स्थिति में अधिकतम विस्थापन आयाम कहलाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, खालिस्तान के अणुओं के बीच आकर्षण बल अधिक होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से किसके अणुओं के बीच आकर्षण बल अधिकतम होता है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, ठोस। ठोस के अणुओं के बीच आकर्षण बल अधिकतम होता है। ठोसों में कण परस्पर नजदीक होते हैं, इसलिए इनके अणुओं के मध्य परस्पर आकर्षण बल अधिक होता है।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, इनमें से कौन सा हृदय की समस्या का निदान करने में मदद करता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से कौन सा हृदय की समस्या का निदान करने में मदद करता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, ईसीजी। ईसीजी हृदय की समस्या का निदान करने में मदद करता है। ईसीजी का फुल फॉर्म इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम होता है। यह एक टेस्ट है जिसमें मशीनों के द्वारा हृदय रोगों का पता लगाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में मदद करने के लिए हरी पत्तियों में कौन सा पदार्थ मौजूद होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में मदद करने के लिए हरी पत्तियों में कौन सा पदार्थ मौजूद होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, क्लोरोफिल। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में मदद करने के लिए हरी पत्तियों में क्लोरोफिल मौजूद होता है। इसे पर्णहरित या हरित लवक भी कहा जाता है। इसकी उपस्थिति से पत्तियों का रंग हरा होता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा बहुपरमाणुक है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से कौन सा बहुपरमाणुक है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, सल्फर। सल्फर बहुपरमाणुक है। सल्फर का प्रतीक चिन्ह एस होता है और इसका जो परमाणु क्रमांक है वह सोलह होता है। यह बहुपरमाणुक तत्व है। इसकी जो आणविक होता है वह एस एट प्रकृति में पाया जाता है। इसका अर्थ है प्रत्येक अणु सल्फर का आठ परमाणुओं से मिलकर बना होता है, अर्थात यह एक बहुपरमाणुक तत्व है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, रदरफोर्ड परमाणु मॉडल के अनुसार इलेक्ट्रॉन किस पथ में नाभिक के चारों ओर घूमते हैं? पूछा गया आपसे रदरफोर्ड परमाणु मॉडल के अनुसार इलेक्ट्रॉन किस पथ में नाभिक के चारों ओर घूमते हैं? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर तीन, वृत्ताकार। रदरफोर्ड परमाणु मॉडल के अनुसार इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार पथ में नाभिक के चारों ओर घूमते हैं। इलेक्ट्रॉन पर ऋणावेश होता है। इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, भारत में परमाणु विस्फोटक उपकरणों का परीक्षण कहाँ किया गया था? पूछा गया आपसे भारत में परमाणु विस्फोटक उपकरणों का प्रयोग या परीक्षण कहाँ किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, पोखरण में। भारत में परमाणु विस्फोटक उपकरणों का परीक्षण पोखरण में किया गया था। पोखरण राजस्थान में स्थित है। परमाणु बम नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर आधारित होते हैं। परमाणु बम की खोज रॉबर्ट ओपेनहाइमर ने की थी, तो यह भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा प्रकृति में अम्लीय है? पूछा गया है आपको चार ऑप्शन देकर, निम्नलिखित में से कौन सा प्रकृति में अम्लीय है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, ये सभी नींबू का रस, संतरा, टमाटर, ये सभी प्रकृति में अम्लीय होते हैं। पीएच स्केल पर जिन विलयनों का मान सात से कम होता है उसे अम्लीय विलयन कहा जाता है। अम्लीय विलयन लीले नीले लिटमस paper को लाल कर देते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, खालिस्तान एक तेल प्रदान करने वाला पौधा है। पूछा गया आपसे, खालिस्तान एक तेल प्रदान करने वाला पौधा है, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर तीन, मूंगफली। मूंगफली एक तेल प्रदान करने वाला पौधा है। मूंगफली एक तिलहनी फसल है या खरीफ फसल का उदाहरण है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, खालिस्तान अमलगम बनाने के लिए एक आवश्यक महत्वपूर्ण धातु है। चार ऑप्शन दिए गए आपको और आपसे पूछा गया है खालिस्तान अमलगम बनाने के लिए एक महत्वपूर्ण धातु है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, पारा। पारा अमलगम बनाने के लिए एक आवश्यक महत्वपूर्ण धातु है। पारा या मरकरी एकमात्र द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु है। अमलगम एक मिश्र धातु है जिसमें पारा पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, किसकी कमी स्कर्वी का कारण बनती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से किसकी कमी से स्कर्वी होता है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, विटामिन सी। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। विटामिन सी का प्रचुर स्रोत आंवला होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, कार्निया और रेटिना शरीर के किस अंग में पाए जाते हैं? पूछा गया आपसे कार्निया और रेटिना शरीर के किस अंग में पाए जाते हैं, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, आंख में। कार्निया और रेटिना शरीर के आंख में पाए जाने वाले अंग है। कार्निया आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती है और नेत्रदान के द्वार दौरान कार्निया का ही प्रतिस्थापन किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, प्रोटीन निम्न में से किसका एक अभिन्न अंग है? पूछा गया आपसे प्रोटीन निम्न में से किसका एक अभिन्न अंग है, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर दो, इनमें से सभी। प्रोटीन, एंटीबॉडी, एंजाइमों, कोशिका झिल्ली, इन सभी में एक अभिन्न अंग है। प्रोटीन मुख्य अमीनो अम्लों से बना होता है और मानव शरीर में एमिनो एसिडों की संख्या 20 होती है। इसे भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, कौन सा पदार्थ पित्ताशय में संग्रहित और सांद्रित होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से कौन सा पदार्थ पित्ताशय में संग्रहित और सांद्रित होता है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, पित्त। पित्त गहरे हरे या पीले रंग का द्रव होता है। मानव शरीर में यकृत से पित्त का सतत निर्माण होता है और यह पित्ताशय में एकत्रित होता है। इसका पीएच मान 7.7 होता है। तो इसके बारे में यह सारी जानकारी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी एक अधातु है? चार ऑप्शन दिए गए आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से कौन सी एक अधातु है, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, नाइट्रोजन। नाइट्रोजन एक गैस है, यह वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस है। इसका वायुमंडल में लगभग अठहत्तर प्रतिशत भाग है और यह एक अधातु है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न है हमारा, इनमें से कौन सा एक संक्रामक रोग नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से कौन सा एक संक्रामक रोग नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, मधुमेह। मधुमेह एक संक्रामक रोग नहीं है। मधुमेह रोग इंसुलिन की कमी से होता है। इंसुलिन का निर्माण अग्नाशय से होता है। यह रक्त में शर्करा की मात्रा को नियंत्रित करता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, पत्तियों का हरा रंग किसके कारण होता है? पूछा गया आपसे पत्तियों का हरा रंग किसके कारण होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, क्लोरोफिल के कारण। पत्तियों का हरा रंग क्लोरोफिल पर्णहरित के कारण होता है। क्लोरोफिल पर्णहरित प्रकाश संश्लेषण क्रिया के लिए महत्वपूर्ण होता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, किस बीमारी में पैरों में अत्यधिक सूजन आ जाती है? चार ऑप्शन दिए गए आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से किस बीमारी में पैरों में अत्यधिक सूजन आ जाती है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, फील पाँव। फील पाँव स्लीपर बीमारी या हाथी पाँव के नाम से जाने जाने वाली बीमारी में रोगी के पाँव फूलकर हाथी के समान मोटे हो जाते हैं। प्रश्न हमारा, भार का एसआई मात्रक क्या है? पूछा गया आपसे भार का एसआई मात्रक क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, न्यूटन। भार का एसआई मात्रक न्यूटन होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, किसकी संख्या परमाणु की द्रव्यमान संख्या और परमाणु क्रमांक के अंतर के बराबर होती है? चार ऑप्शन दिए गए आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से किसकी संख्या परमाणु की द्रव्यमान संख्या और परमाणु क्रमांक के अंतर के बराबर होती है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉनों की संख्या परमाणु की द्रव्यमान संख्या और परमाणु क्रमांक के अंतर के बराबर होती है। न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की थी। यह एक आवेशहीन कण है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, तपेदिक किससे संबंधित एक बीमारी है? पूछा गया आपसे तपेदिक किससे संबंधित एक बीमारी है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, फेफड़े। तपेदिक फेफड़ों से संबंधित एक बीमारी है। 2025 तक भारत से पूर्णतः टीबी बीमारी को उन्मूलित करने का लक्ष्य भारत सरकार के द्वारा रखा गया है। यह बीमारी मानव शरीर के फेफड़ों को प्रभावित करती है। यह रोग माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया के कारण होता है। यह एक संक्रामक रोग है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, कौन सा उपकरण ध्वनि तरंगों को विद्युत संकेतों में परिवर्तित करता है? पूछा गया आपसे कौन सा उपकरण ध्वनि तरंगों को विद्युत संकेतों में परिवर्तित करता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, माइक्रोफोन। माइक्रोफोन ध्वनि तरंगों को विद्युत संकेतों में परिवर्तित करता है तथा लाउड स्पीकर विद्युत संकेत को ध्वनि तरंगों में बदलता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, श्वेत प्रकाश के निम्न में से किस तरंग दैर्ध्य उच्चतम होती है? पूछा गया आपसे श्वेत प्रकाश के निम्न में से किस रंग की तरंगदैर्घ्य उच्चतम होती है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, लाल रंग। श्वेत प्रकाश के लाल रंग की तरंगदैर्घ्य उत्पन्न होती है तथा बैंगनी रंग की तरंगदैर्घ्य सबसे कम होती है। श्वेत प्रकाश सात रंगों से मिलकर बना होता है।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक परिवर्तन नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से कौन सा भौतिक परिवर्तन नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, पदार्थों का किण्वन। पदार्थों का किण्वन भौतिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है, क्योंकि इसमें एक बार जब कोई पदार्थ बनता है तो वह पूर्व अवस्था में परिवर्तित नहीं हो पाता है। यह एक रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, 250 डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी की भौतिक अवस्था क्या है? पूछा गया आपसे 250 डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी की भौतिक अवस्था क्या होती है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर चार, गैस। 250 डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी की भौतिक अवस्था गैसी होती है। पानी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर जमता और गलता है तथा 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर गैस अवस्था में परिवर्तित होता है। तथा याद रहे चार डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी का आयतन न्यूनतम तथा घनत्व अधिकतम होता है। चार ऑप्शन दिए गए आपको और आपसे पूछा गया है चूने के पानी अर्थात पुताई का सूखना किसकी क्रिया की वजह से होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, वायु में मौजूद CO2 के कारण। चूने के पानी अर्थात पुताई का सूखना वायु में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड की क्रिया की वजह से होता है। बिना बुझे हुए चूने का सूत्र CaO अर्थात कैल्शियम ऑक्साइड होता है तथा बुझे हुए चूने का सूत्र CaOH whole twice two calcium hydroxide होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक दो, पैथोलॉजी लैब में प्रयुक्त परख नली में जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए प्रयुक्त प्रकाश किरणें कौन सी हैं? पूछा गया आपसे पैथोलॉजी लैब में प्रयुक्त परख नली में जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए प्रयुक्त प्रकाश किरणें कौन सी है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, पराबैंगनी किरणें। पैथोलॉजी लैब में प्रयुक्त परखनली में जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए प्रयुक्त प्रकाश तरंगे पराबैंगनी किरणें होती हैं। पराबैंगनी किरणें जीव जंतुओं के लिए हानिकारक होती हैं। सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा ओजोन परत करती है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, पुतली खालिस्तान का एक हिस्सा है। चार ऑप्शन दिए गए आपको और आपसे पूछा गया है पुतली इनमें से किसका एक हिस्सा है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, आंख का। आइरिस के पीछे एक छेद होता है जिसे पुतली या नेत्र का तारा कहा जाता है। यह आंख पर पड़ने वाले प्रकाश पर संवेदन को दर्शाती है। अंधकार में यह आंख को स्वतः बड़ी कर देती है और अधिक प्रकाश में यह आंख को सिकोड़ने का कार्य करती है। तो पुतली का संबंध आंख से है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, ऑलफैक्ट्री शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? पूछा गया आपसे ऑलफैक्ट्री शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, गंध से। ऑलफैक्ट्री शब्द का संबंध गंध से शब्द से होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, भूपर्पट्टी में सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? पूछा गया आपसे, भूपर्पट्टी में सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर एक, एल्यूमिनियम। भूपर्पटी में सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में पाई जाने वाली धातु एल्यूमिनियम है। एल्यूमिनियम का प्रतीक चिन्ह ए एल और इसका परमाणु क्रमांक तेरह है। एल्यूमिनियम बॉक्साइट इसका अयस्क होता है। बॉक्साइट का जो सूत्र होता है वह A L two O three into two S two O होता है। इसे भी आपको याद रखना है, यह भी पूछा जाता है। एल्यूमिनियम भूपर्पटी में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली धातु है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, सौर ऊर्जा कहाँ से प्राप्त होती है? पूछा गया आपसे, सौर ऊर्जा कहाँ से प्राप्त होती है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर दो, सूर्य से। सौर ऊर्जा सूर्य से प्राप्त होती है। संपूर्ण सौरमंडल में ऊर्जा का मुख्य स्रोत सूर्य है। सूर्य में निरंतर हाइड्रोजन एवं हीलियम का संलयन ही उसमें ऊर्जा उत्पन्न करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, विद्युत धारा का सूत्र I बराबर से खालिस्तान अपॉन समय होता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, आवेश। विद्युत धारा का सूत्र I बराबर से Q upon T होता है, अर्थात धारा बराबर आवेश अपॉन समय। किसी चालक के किसी परिच्छेद से एकांक समय में आवेश की जितनी मात्रा प्रवाहित होती है उसे विद्युत धारा कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, चंद्रमा किस अवस्था में चंद्रमा अदृश्य होता है? पूछा गया आपसे, चंद्रमा की किस अवस्था में चंद्रमा अदृश्य होता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर चार, अमावस्या। अमावस्या के दिन चांद नहीं दिखाई देता है और पूर्णिमा के दिन चांद पूर्ण रूप से दिखाई देता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, मानव की आंख में मौजूद प्राकृतिक लेंस किस प्रकार का होता है? पूछा गया आपसे, मानव की आंख में मौजूद प्राकृतिक लेंस किस प्रकार का होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, उत्तल। मानव की आंख में मौजूद प्राकृतिक लेंस उत्तल आकार का होता है। मानव की आंख पर बना प्रतिबिंब वास्तविक तथा उल्टा होता है। इसे भी आपको याद रखना है, यह भी आपसे पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी संक्रामक नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से कौन सी बीमारी संक्रामक नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, गठिया। गठिया रोग एक संक्रामक बीमारी नहीं है। इसके अतिरिक्त आंत ज्वर, खसरा व इन्फ्लुएंजा ये सभी ही संक्रामक बीमारियां हैं। जोड़ों में अत्यधिक दर्द, जोड़ों में अकड़न, सूजन, जॉइंट्स की गति में कठिनाई इत्यादि गठिया रोग के लक्षण हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, थायराइड ग्रंथि शरीर के किस भाग में स्थित होती है? पूछा गया आपसे, थायराइड ग्रंथि शरीर के किस भाग में स्थित होती है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, गले में। थायराइड ग्रंथि गले में स्थित होती है। थायराइड ग्रंथि को अवटु ग्रंथि भी कहा जाता है। शरीर में थायराइड हार्मोन के अधिक स्राव के कारण हाइपर थायराइडिज्म होता है, यह भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, अम्लीय विलयन में डाले जाने वाले नीले लिटमस का रंग बदलकर कैसा हो जाता है? पूछा गया आपसे, अम्लीय विलयन में डाले जाने पर नीले लिटमस का रंग बदलकर कैसा हो जाता है? तो इसका जो राइट आंसर वह है ऑप्शन नंबर तीन, लाल। अम्लीय विलयन में डाले जाने पर नीले लिटमस का रंग बदलकर लाल हो जाता है तथा क्षार में डाले जाने पर यह लाल लिटमस को नीला कर देता है। लिटमस paper लाइकेन से प्राप्त होता है। लिटमस थैलोफाइटा समूह के लिचेन नामक पौधे से निकाला जाता है। इसे आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, एल्यूमिनियम परमाणु में इलेक्ट्रॉनों का सही वितरण कौन सा है? पूछा गया आपसे, एल्यूमिनियम परमाणु में इलेक्ट्रॉनों का सही वितरण कौन सा है? तो एल्यूमिनियम का प्रतीक चिन्ह होता है ए एल और इसका परमाणु क्रमांक होता है तेरह। तो अब आपसे पूछा गया है इसमें इलेक्ट्रॉनों का सही वितरण कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, दो, आठ और तीन। प्रथम सेल में दो इलेक्ट्रॉन, द्वितीय सेल में आठ इलेक्ट्रॉन और तृतीय सेल में बाकी बचे हुए तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं। और एल्यूमिनियम का जो अयस्क है वह बॉक्साइट होता है, जिसका सूत्र होता है A L two O three into two H two O. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, प्रकीर्णित प्रकाश का रंग किस कारक पर निर्भर करता है? पूछा गया आपसे, प्रकीर्णित प्रकाश का रंग किस कारक पर निर्भर करता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर एक, प्रकीर्णित कणों के आकार पर। प्रकीर्णित प्रकाश का रंग प्रकीर्णित कणों के आकार पर निर्भर करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, ग्रेफाइट की विभिन्न परतों के बीच निम्नलिखित में से कौन से आकर्षण बल मौजूद होते हैं? पूछा गया आपसे, ग्रेफाइट की विभिन्न परतों के बीच में निम्नलिखित में से कौन से आकर्षण बल मौजूद होते हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, वांडरवाल्स बल। ग्रेफाइट की विभिन्न परतों के बीच में वांडरवाल्स बल आकर्षण बल मौजूद होते हैं। वांडरवाल बल एक क्षीण स्वभाव का असंयोजी रासायनिक बंध होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, पीलिया किससे संबंधित एक बीमारी है? पूछा गया आपसे, पीलिया किससे संबंधित एक बीमारी है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर चार, यकृत से। पीलिया यकृत से संबंधित एक बीमारी है। पीलिया लीवर में रक्त कोशिकाओं के टूटने से बनने वाले बिलीरुबिन नामक पदार्थ के लीवर यानी शरीर बाहर नहीं जा पाने की स्थिति में होता है। पीलिया को अंग्रेजी में जॉन्डिस कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किसका उपयोग अस्पतालों में घावों और सिरिंज के रोगाणुनाशन के लिए एक एंटीसेप्टिक के रूप में किया जाता है? पूछा गया आपसे, निम्नलिखित में से किसका उपयोग अस्पतालों में घावों और सिरिंज के रोगाणुनाशन के लिए एक एंटीसेप्टिक के रूप में किया जाता है? तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, एथाइल एल्कोहल का। एथाइल एल्कोहल का उपयोग अस्पतालों में सिरिंज के रोगाणुनाशन और एक एंटीसेप्टिक के रूप में किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, इनमें से किस चिकित्सीय उपकरण में आमतौर पर एक धातु की सुई लगी होती है? चार ऑप्शन दिए गए आपको और आपसे पूछा गया इनमें से किस चिकित्सीय उपकरण में आमतौर पर एक धातु की सुई लगी होती है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, सिरिंज में। सिरिंज में एक धातु की सुई लगी होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, अमेरिकी नागरिक माइकल फेल्प्स का संबंध किस खेल से है? पूछा गया आपसे, अमेरिकी नागरिक माइकल फेल्प्स का संबंध किस प्रसिद्ध खेल से है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, माइकल फेल्प्स का संबंध तैराकी से है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन से तत्व को एस आई प्रतीक द्वारा दर्शाया जाता है? चार ऑप्शन दिए गए आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से कौन से तत्व को इस प्रतीक के द्वारा दर्शाया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, सिलिकॉन। सिलिकॉन को एस आई के द्वारा दर्शाया जाता है। इसका परमाणु क्रमांक चौदह होता है। यह एक अर्धचालक तत्व है जिसका उपयोग सोलर पैनल बनाने में किया जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, कारों, ट्रकों और बुलडोजरों के टायरों में ट्रेड क्यों मनाए जाते हैं? पूछा गया आपसे, कारों, ट्रकों और बुलडोजरों के टायरों में ट्रेड क्यों बनाए जाते हैं? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर चार, घर्षण को बढ़ाने और सड़क पर बेहतर पकड़ प्रदान करने के लिए। कारों, ट्रकों और बुलडोजरों के टायरों में ट्रेड बनाए जाते हैं। इसका कारण होता है ताकि घर्षण बढ़ सके और सड़क और टायरों के बीच बेहतर पकड़ प्रदान हो सके। टायरों में ट्रेड की वजह से रोड से संपर्क बढ़ जाता है, जिससे आसानी से घर्षण बढ़ जाता है और ब्रेक लगाने पर वाहन आसानी से रुक जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा एक फलीदार पौधा है? पूछा गया आपसे, निम्नलिखित में से कौन सा एक फलीदार पौधा है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, मटर। मटर एक फलीदार पौधा है। मटर रबी फसल का उदाहरण है या एक दलहनी पौधा है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी एक यौन संचारित जानलेवा बीमारी है? चार ऑप्शन दिए गए आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से कौन सी एक यौन संचारित जानलेवा बीमारी है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, एड्स। एड्स एक यौन संचारित जानलेवा बीमारी है। एड्स का फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। तो यह भी आप याद रखें, यह भी पूछा जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, दो वस्तुओं में से एक का द्रव्यमान दोगुना हो जाने पर दोनों वस्तुओं के बीच लगने वाले गुरुत्वाकर्षण बल में क्या परिवर्तन होता है? पूछा गया आपसे, दो वस्तुओं में से एक का द्रव्यमान दुगना हो जाने पर दोनों वस्तुओं के बीच लगने वाले गुरुत्वाकर्षण बल में क्या परिवर्तन होता है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपका राइट आंसर आपको चुनना है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर एक, गुरुत्वाकर्षण बल दोगुना हो जाता है। दो वस्तुओं में से एक का द्रव्यमान दोगुना हो जाने पर दोनों वस्तुओं के बीच लगने वाले गुरुत्वाकर्षण बल का मान दोगुना हो जाता है। गुरुत्वाकर्षण बल की खोज न्यूटन ने की थी। गुरुत्वाकर्षण पदार्थों द्वारा एक दूसरे की ओर आकर्षित होने की प्रवृत्ति है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, रात के समय तारों का टिमटिमाना किसके कारण होता है? पूछा गया आपसे, रात के समय तारों का टिमटिमाना किसके कारण होता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर एक, वायुमंडलीय अपवर्तन। रात के समय तारों का टिमटिमाना वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण होता है। तारे सूर्य के समान प्रकाशमान पिंड होते हैं। उनका प्रकाश जब पृथ्वी पर आता है तो वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण हमें टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से किसमें जल धारण क्षमता सबसे अधिक होती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से किसमें जल धारण क्षमता सबसे अधिक होती है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, चिकनी मिट्टी में। चिकनी मिट्टी में जल धारण क्षमता सबसे अधिक होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, इनमें से किसमें ऑप्टिकल लेंस नहीं होता है? चार ऑप्शन दिए गए आपको और आपसे पूछा गया है इनमें से किसमें ऑप्टिकल लेंस नहीं होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, स्टेथोस्कोप में। स्टेथोस्कोप में ऑप्टिकल लेंस नहीं होता है। स्टेथोस्कोप का उपयोग डॉक्टरों के द्वारा दिल की धड़कनें सुनने में किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, पौधों में शर्करा का सामान्य प्रवाही रूप खालिस्तान है। चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको और आपसे पूछा गया है पौधों में शर्करा का सामान्य प्रवाही रूप कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर तीन, सुक्रोज। पौधों में सामान्यतः जो शर्करा होती है वह सुक्रोज के रूप में प्रवाही होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किसमें खाद्य फाइबर प्रचुर मात्रा में होता है? पूछा गया आपसे निम्नलिखित में किसमें खाद्य फाइबर प्रचुर मात्रा में होता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर तीन, सेब में। सेब में खाद्य फाइबर प्रचुर मात्रा में होता है, तो इसे भी आप याद रखें। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, आवर्त में तत्वों किस क्रम में व्यवस्थित किया जाता है? पूछा गया आपसे आवर्त में तत्वों को किस क्रम में व्यवस्थित किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, नाभिक में बढ़ते हुए आवेशों के आधार पर। आवर्त में तत्वों को नाभिक में बढ़ते हुए आवेशों के आधार पर व्यवस्थित किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए क्विज रखी हुई है जिसका आंसर आप लोगों को मुझे कमेंट करके बताना है। आज की क्विज है, कौन सा खनिज हड्डियों के लिए आवश्यक है? पूछा गया आपसे कौन सा खनिज हड्डियों के लिए आवश्यक है, तो इसका जो राइट आंसर है वह आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन जरूर दबा लें ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहे। जय हिंद दोस्तों।